हेलो बच्चो आज मैं chemical kinetics का first part लेकर आया हूँ जो 12th chemistry, physical chemistry actually बोलना चाहिए का most important chapter है तो students ये बहुत ही simple chapter है और क्या इस chapter में पढ़ना है इनके कई सारे parts मैं बनाने वाला हूँ आप ध्यान से सारे parts को देखते रहें तो आपको ये chapter बहुत आसान लगने लगेगा सबसे पहले ये जानने की कोशिस करते हैं कि आखिर chemical kinetics का meaning क्या है और आखिर इस chapter में हम क्या पढ़ने वाले है तो chemical kinetics को मैं कुछ ऐसा लिखता हूँ kinetics का मतलब होता है kinetics का क्या मतलब होता है students kinetics kinetics को मैं ऐसा लिख सकता हूँ kinetics का meaning होता है motion ठीक है chemical reaction तो हम इस chapter में क्या पढ़ने वाले हैं बच्चो chemical reaction का speed के बारे में पढ़ने वाले हैं आपस में कोई reactant है A और B यह आपस में reaction करके क्या बना रहे हैं एक product बना रहे हैं ठीक है कुछ भी product बना रहे होंगे तो यह reaction यह reaction यदी fast है या slow है तो इस बात का information आपको कैसे पता चलेगा कि आप इस reaction के complete होने के time को notice करोगे आप बोलोगे कि यदी यह reaction एक घंटे में हो रहा है 1 hour में हो रहा है तो आप बोलोगे sir यह reaction तो बहुत ही slow है और यदी आप इसी reaction को बोलोगे कि यह 10 minute में हो गया तो आप बोलोगे sir यह reaction तो fast है अब बात समझ में आ रही क्या है यदि reaction के complete होने का समय कम है तो आप बोलोगे reaction fast है यदि reaction के complete होने का समय बहुत ज़ादा है बहुत देर में complete हो रहा है तो आप बोलोगे sir reaction slow है तो ultimately आपने इस reaction को किस से relate कर दिया है time से relate कर दिया है ठीक है तो हमें ultimately chemistry में एक मात्र ऐसा chapter है जो chemical mechanics है जिसमें हमको time से deal करना है clear हो रही बात ठीक है तो यही एक ऐसा chapter है, मैं फिर जह बोल रहा हूँ, यही एक ऐसा chapter है पूरे chemistry में, जिसमें हमें समय से deal करना है, मतलब समय को chemical reaction से relate करना है, तो अब आप ये समझ चुके हैं students कि chemical kinetics में ultimately मुझे क्या पढ़ना है reaction के rate के बारे में पढ़ना है reaction के speed के बारे में पढ़ना है actually में जो reaction की speed होती है उसे हम chemistry में क्या कहने वाले है rate of chemical reaction ठीक है rate of chemical reaction के बारे में हमको इस chapter में पढ़ना है rate of chemical reaction को पढ़ने के पहले हमें कुछ बातों को जानना जरूरी है वो बाती क्या क्या है तो ये सुनते चलते हैं देखिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है सबसे पहले हमको ये टर्म जानना जरूरी होता है बच्चो केमिक concentration of solute बहुत ही simple concentration of solute ये concentration तो बहुत ही simple है chemistry में सब बच्चों को पता ही होता है कि किसी solution में solute की quantity को represent करना ही तो concentration होता है चलिए पहले example से हम समझते हैं कि suppose मेरे पास में कुछ water रखा हुआ है दो container में मैंने water भर के रखा हुआ है ठीक है अब मैंने इसमें मैंने इसमें इसमें मैंने दो ग्राम सूगर डाल दिया तो ये बन गया solution और इसमें मैं 5 ग्राम सूगर डाल दिया तो ये भी बन गया solution अब ये किसका solution है water और sugar का, ये किसका solution है water और sugar का, लेकिन इस 5 gram sugar और 2 gram sugar, पर ये sugar की quantity तो अलग-अलग है ना, तो इस sugar की quantity को ही solution में represent करना ही concentration होता है, ठीक है, clear हो गया, मैं यहाँ पर बोलता हूँ, ये है 10 ml water, और ये है मालो 50 ml water, ठीक है, 50 ml water, तो आप क्या बोलोगे, 10 ml water में 2 gram sugar बुला है, यहाँ पर क्या बोलोगे, 50 ml water में 5 gram sugar बुला है, तो 5 gram पर 50 ml, ऐसे ही तो बोलोगे, क्या बोलोगे, 5 gram sugar present in 50 ml water, यही तो बोलोगे बेटा, ठीक है, तो यही क्या चीज है, concentration है, किसका, सुगर का, किस में, solution में, clear हो गया, ठीक है, चलिए, अब यह तो बहुत सिम्पल सी बात है, कि हम यहाँ पर हमको solution में, solution को, concentration को represent करने के बहुत सारे option होते हैं, उसमें से सबसे most important option होता है, molarity, जिसको, हम क्या represent करते हैं, capital M से represent करते हैं, अब यह molarity क्या होता है, क्या होता है students, यह होता है, number of moles of solute, dissolve in one liter of solution, देखो, उपर जो बात मैंने कही थी, कि solute की quantity को represent करना है, actually में concentration क्या है, quantity है, किस की quantity, solute की quantity, किस में, solution में, ठीक है, तो आपने fix कर दिया, एक liter solution आपने fix कर दिया, एक liter solution में, solute के जितने भी moles होते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, molarity बोलते हैं, अच्छा, moles क्या है, moles कुछ भी नहीं है, बच्चो, moles क्या होता है, solute की quantity को एक represent किया, solute बोलो, या किसी भी दुनिया के किसी भी chemical substance को, moles से represent किया जा सकता है, ठीक है, mole क्या है, ये quantity को represent करता है, mole होता है mass of substance ठीक है mole क्या होता है mass of substance कोई भी substance का mass divided by molecular mass ठीक है molecular mass तो actually में क्या होता है जैसे मैं आपको बोता है simple example समझो मेरे पास में यदि sugar है तो ये sugar की quantity को आपने किस में represent किया है gram में आप दुकान जाते हो market जाते हो market से sugar खरित के लाते हो आप बोते हो sir दुकान दार को 1 kg sugar दे दो 2 kg sugar दे दो तो ये 1 kg 2 kg क्या है ये actually में sugar की quantity है किस रूप में है किस में है mass में है mass 1 kg 2 kg 100 gram 200 gram आप दूद लेते हैं 1 liter 2 liter तो ये volume है ठीक है उसी प्रकार students किसी भी substance की वैसे especially chemical substance की quantity को हम किस से represent कर सकते है mass से mole से represent कर सकते है आप एक काम करना आप shop में जाना और shop keeper को बोलना कि मुझे 10 mole sugar दे दो यदि वो chemistry का जानकार है तो आपको 10 mole sugar वो वे करके दे देगा ठीक है ना वो आप calculate कर लेगा mass of substance upon molecular mass से वो calculate कर लेगा यदि वो chemistry जानता है तो ठीक है क्या बोला कि यदि आप दुकानदार के पास जाते हैं और आप उसको बोलते हैं ना कि मुझे 1 mole sugar दे दो तो वो कितना sugar दे देगा वो दे देगा 342 gram sugar दे देगा कैसे 342 gram sugar देगा क्योंकि sugar का, sugar क्या होता है C12, H22, O11 अब आप इसका molecular mass calculate करेंगे ना तो हो 342 होता है ठीक है तो 1 mole sugar का mass कितना हो जाएगा 342 gram हो जाएगा clear है students तो ये सब बातें आपने 11 में पढ़ रखा होगा तो ultimately अभी मैं यही कहना चाह रहा हूं कि 1 liter solution में solute के जितने भी mole घुले होते है जितने भी mole dissolve है उसी को हम क्या बोलते है molarity बोलते है चलो मैं एक example बोलता हूं मालो यह कि मेरे पास में एक container है और इसमें मैं बोलता हूं कि 20 liter solution है कितना liter solution है 20 liter solution है clear हो रहा है और इस 20 liter solution में solute के 40 mol है ठीक है 40 mol 40 mol से तो आप खुच सोचो 20 लीटर में 20 लीटर में 40 mol है तो एक लीटर में किते होंगे 2 mol होंगे होंगे ना 20 में 40 है तो एक में 2 mol होंगे यही 2 mol इस solution का क्या है molarity तो इसको कैसे mol represent करोगे 2 mol clear हो गई बात अब बात करते हैं इसका formula यह 2 mol है कैसे calculate किया आपने तो आप बोलोगे sir आप 40 को 20 से divide कर दो ठीक है ना 40 divided by 20 ही तो 2 होगा अब यह 40 क्या था देखो 40 क्या है यह है number of moles of solute और 20 क्या है volume का solution का volume लीटर में यही तो है 20 के है volume का volume of solution इन लीटर ठीक है तो इस basis पे बच्चों मेरे पास में mol hierarchy का एक simple सा क्या आगया formula आगया है क्या number of moles of solute present present in one liter of solution मतलब volume of solution और यदि इसके unit की बात करने चाहें बच्चों तो mole per liter, mole तो unit हो गया लीटर तो mole per liter क्या हो गया molarity का unit हो गया चलिए बच्चों अब rate of reaction को समझने की कोसिस करते हैं तो सबसे पहले बच्चों मैं rate of reaction का definition लिखता हूँ ठीक है rate of reaction सबसे important topic है यह board में पूछ लिया जाता है rate of reaction को वैसे हम इस chapter में r से represent करने वाले है rate r rate कभी भी यह rate term आया physics में भी rate term आया है तो आप इसको सीधा सीधा time से relate करो rate का relation किस से है time से है ठीक है तो आप धियान से सुनोगे बच्चों क्या definition मैं बोलने वाला हूँ फिर हम इसका explanation आपको देंगे तो आप क्या बोलोगे सबसे पहले लिखते है change in concentration आप concentration तो आप समझ चुके हैं इस chapter में concentration को मैं मोलहरिकी से बताने वाला हूँ तो change in concentration of reactant ठीक है change in concentration of reactant और product ठीक है reactant और product with respect to with respect to time is called क्या बोलते हैं इसे is called rate of reaction is called rate of reaction ठीक है rate of reaction का ये simple सा मैंने definition लिख दिया है अब ये definition आपको समझ में तो आया होगा नहीं जैसा मैंने लिख दिया है तो इसको समझते हैं बच्चो rate of reaction मतलब ultimately ये क्या है आप अपने समझने के लिए लिख सकते हैं ये है actually speed of reaction ठीक है speed of reaction अच्छा अब सुनो ध्यान से speed of car यदि आपके पास में कोई car है या car की speed का definition आप कैसे बोलते हैं तो आप क्या बोलते हो एक change क्या बोलते हो change in distance ठीक है न कार यदि कार की speed की बात करते हैं तो car travel कर रहा है और यदि यदि कार travel कर रहा है तो distance में continuously changes हा रहा है तो changing distance upon changing time तो देखो बच्चो क्या होगा कि मारे पास में एक point यह है एक point यह है ठीक है माल लो दोनों point का distance है 20 km क्लियर हो गया और एक car यहां से यहां तक चलने में लेता है 10 minutes तो आप velocity कितना बोलोगे तो आप velocity बोलोगे distance divided by time कितना बोलोगे distance हो गया 20 time हो गया 10 मतलब आप इसका speed क्या बोलोगे students आप बोलोगे 2 km पर minute बोलोगे यही तो बोलोगे अब सुनो क्या change हो रहा है distance change हो रहा है किसके साथ साथ time के साथ सा देखो यहां से continuous ली चलता गया चलते गया चलते गया तो distance में continuously changes हा रहा है with respect to time उसी प्रकार बच्चो rate of reaction में क्या change होगा और with respect to time तो देखो ध्याल से देखो आप बहुत simple से बात मैं कहता हूँ मेरे पास में container है बच्चो और इस container में मैंने 2 reactant add कर दिये मैंने reactant A add किया और reactant B add किया ठीक है मालो reactant के मैंने A के मैंने 10 gram डाले है और B के भी 10 gram डाले है तो यह अभी मैंने A और B को add कर दिया है और A और B आपस में reaction करके क्या बनाएंगे बच्चो यह कुछ product बनाएंगे ठीक है अब खुछ सोचो जैसे जैसे समय बीतता जाएगा यह A का 10 gram B का 10 gram आपस में reaction करने लगेंगे और वो किस में convert होने लगेगा product में convert होने लगेगा है की नहीं सिंपल सी बात A का 10 gram B का 10 gram धीरे-धीरे product में convert होने लगेगा मतलब यह है कि A की quantity धीरे-धीरे कम होने लगेगी B की quantity धीरे-धीरे कम होने लगेगी मतलब A का 10 ग्राम जो सुरू में था वो 5 मिनिट बाद 10 ग्राम नहीं रहेगा B का 10 ग्राम जो सुरू में था वो 5 मिनिट बाद 10 ग्राम नहीं रहेगा वो धीरे-धीरे कम होता जाएगा और simultaneously simultaneously मतलब साथी साथ यह जो product की quantity है वो बढ़ती जाएगी सुरू में product कितना रहाएगा निश्चित रूप से जब reaction स्टार्टी हुआ है तो product रहाएगा जीरो अब धीरे-धीरे product बढ़ता जा रहा है ठीक है तो यही बात तो हमने लिख रखी है देखो क्या लिख रिख रही है change in concentration ठीक है concentration change हो रहा है किसका of reactant का continuously वैसे reactant का concentration change होने के साथ सथ क्या हो रहा है कम हो रहा है और product ठीक है और यह product का concentration क्या हो रहा है बढ़ रहा है with respect to time is called rate of reaction ठीक है तो जिस प्रकार से हमने speed का formula लिखा speed of car का उसी प्रकार में rate of reaction का भी formula लिखने वाला हूँ क्या होगा rate of reaction का formula तो क्या होगा क्या होगा students rate of reaction rate of reaction rate of reaction को मैं क्या लिखूंगा क्या change हो रहा है तो change change in concentration किसका of किसका बोलो तो reactant और product ठीक है आर और पी लिख दिया मैं with respect to time clear हो गया ठीक है और एक बात और clear कर देते है reactant का concentration कम होगा कम हो रहा है मतलब change हो रहा है product का concentration बढ़ेगा change हो रहा है ठीक है concentration is nothing but quantity ठीक है एक important बात सुनना बच्चों यहाँ पर unit क्या होना चाहिए unit of rate of reaction क्या होगा तो concentration का unit upon time का unit concentration का unit हमने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बता रखा है mole प्रती लीटर upon में time क्या होगा बच्चों time तो कुछ भी ले सकते हो आप second ले लो minute ले लो hour ले लो normally हम second लेते हैं तो इसको और कैसे मैं लिख सकता हूँ mole प्रती लीटर mole प्रती लीटर प्रती second अगली बात सुनना बच्चों मैं यदि बोलता हूँ कि मेरे पास में A और B ये reaction कर रहे हैं और क्या बना रहे हैं एक product बना लिए C ठीक है और especially मैंने इसे कैसा लिख दिया बच्चों ये क्या है बताइए ये मैंने लिख दिया है gas face reaction ठीक है तो gas face reaction में मैंने लिख आ AB gas है, BB gas है, CB gas है अब gas है तो उसका कुछ न कुछ क्या होता है pressure होता है पता है ना gas है तो उसका कुछ न कुछ क्या होगा pressure होगा तो क्या reaction में continuously यदि quantity change होगी तो pressure change होगा क्या खुद सोचो, मालो A का starting pressure है 10 ATM ठीक है, B का starting pressure है 10 ATM ठीक, और C का starting pressure कित्ता होगा, 0 ATM 20, तो बनाई नहीं है न, ये तो product है 0 होगा, starting बोर रहा हूँ, starting मतलब जब समय, जब time t is equal to 0 है और थोड़ी देर के बाद ये A consume होगा disappear होगा, किस में वो convert होता जाएगा, C में B भी दीरे-दीरे कम होता जाएगा C में, मतलब दीरे-दीरे A का pressure क्या होता जाएगा कम होता जाएगा, B का pressure दीरे-दीरे क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा और C का pressure दीरे-दीरे क्या होता जाएगा बढ़ता जाएगा तो gas face reaction के लिए gas face reaction के लिए unit of rate of reaction क्या होना चाहिए तो खुद सोचो क्या change हो रहा है यहाँ पर तो pressure change हो रहा है तो change in pressure with respect to time pressure का unit हम normally क्या लेते है ATM with respect to time मतलब second तो यह भी एक unit हो गया rate of reaction का in terms of pressure clear है अब अगली बात सुनो बच्चो मैंने rate of reaction को दो प्रकार से define किया है मतलब दो प्रकार के rate of reaction होते हैं वो क्या क्या होते हैं ध्यान से देखो आप एक बोल सकते हो क्या सुनो आपने 11 में पढ़ रखा है speed या velocity अब speed और velocity को भी याद करो आपने average velocity या average speed और instantaneous speed याद है आपने 11 में पढ़ रखा है average speed और instantaneous speed उसी प्रकार बच्चो मेरे पास में क्या होगा एक होता है average rate ठीक है एक average rate और एक होता है instantaneous instantaneous rate ठीक है तो average rate और instantaneous rate क्या होता है तो कुछने बच्चो जो definition पहले भी पढ़ रखा है वही चीज़ है यहाँ पर भी average rate क्या होता है देखो खुद मैं पहले आपको एक example से बोलता हूँ ठीक है मालो यहाँ पर एक point A है यहाँ पर एक point B है car की speed से समझना है न कार को वाला speed से बता रहा हूँ यह पूरा जो distance है वो मालो 100 km है ठीक है यह पूरा जो distance है वो 100 km है अब एक car जो यहाँ से चलना प्रारम करती है वो यहाँ तक पहुंचती है मालो 60 मिनट में यह से भी तक travel करने में उसको कितना मिनट लगा 60 मिनट लगा ठीक है 60 मिनट लगता है अब आपको मैं यह बोलता हूँ कि बच्चो मैं car की speed जानता है वाला हूँ या मैं आपसे पूछता हूँ 20 मिनट से 30 मिनट मतलब 20 से 30 मिनट 60 मिनट में total पहुँच है ना 20 से 30 मिनट में उसका speed क्या रहा होगा मतलब एक time interval दे दिया मैंने तुमको क्या एक समय अंतराल दे दिया 20 से 30 मिनट में उसका speed क्या होगा या मैं दूसरा बोलता हूँ मैं पूछता हूँ just 20th second पे 20th मिनट पे उसका speed क्या होगा दोनों फर्क है की नहीं है मैंने यहाँ पर आपको एक time interval दे दिया ठीक है वही मैंने बोला कि 20 से 30 मिनट के बीच कार की speed क्या होगी एक question हुआ दूसरा question मैंने पूछा just 20th मिनट पे कार की speed क्या होगी ठीक है तो यह दोनों में फर्क है की नहीं है तो देखो जब मैं इसी को बस relate कर दो सुरू वाले को जब यह 20 से 30 मिनट ताइम इंटर्वेल दे दिया तो मैंने उसको क्या बोल दिया average speed और instantaneous speed आप किसको बोले होगे एक particular time instant में किसी reaction के किसी car की speed को instantaneous speed का दिया ठीक है बच्चो तो आप सुनना है ऐसा कोई बहुत important बात नहीं है average rate of reaction और instantaneous rate of reaction क्या होगा कि एक time interval पे एक लंबे time interval पे यदि मैं आपको reaction का rate पूछूं तो आप उसको बोलोगे average rate of reaction और एक instantaneous time particular समय पे आपको पूछें कि reaction का rate क्या है तो आप उसको instantaneous rate of reaction बोलने वाले हो अच्छा अब सुनना students के वल क्या होता है rate को हम कैसे represent करते है R से ठीक है अच्छा change ये change के लिए हम delta लिखते है change in concentration change in concentration of reactant upon change in time ठीक है तो ऐसे तरीके से represent करते है या आप इसको भी बोल सकते हो change in concentration of product upon change in time ठीक है तो इस तरीके से represent करते हैं अब बच्चो याद करोगे reactant का concentration दीरे दीरे क्या होता है कम होता है अब reactant का concentration कम होता है इसलिए इसको हम minus से represent करते हैं तो minus sign केवल indicate करता है reactant के concentration के कमी हो ठीक है instantaneous rate of reaction हम कैसे define करने वाले ये definition तो same है न तो ये हो गया rate ठीक है तो यहाँ पर लिख लेते हैं नॉर्मली change in concentration of reactant upon changing time कुछ नहीं D और delta से represent कर देते हैं कोई इससे फरक नहीं पड़ता है हम एक बर कहा रहे हैं आपको कोई फरक नहीं पड़ता है clear हो गई बात तो change in concentration with respect to time ही है reactant के लिए minus लगा लेते हैं और product के लिए क्या रहाएगा बच्चों ये product के लिए हम positive रिखाते हैं ठीक है तो बच्चों एक important बात यहाँ पर सुनना नौर्बरी सभी बच्चों को यहाँ पर confusion होता है किसी भी reaction के rate को मैं reactant और product दोनों term में पता सकता हूं notice करेंगे क्योंकि reactant और product दोनों के concentration में simultaneously changes आते हैं एक साथ changes आते हैं clear होरी बात तो इसको हम एक graph से भी समझ लेते हैं बच्चों एक simple सा मैं graph बता रहा हूं graph आप देखिएगा क्या होता है graph कि मैं यहाँ पर plot करने जा रहा हूं किसमें मैं यहाँ पर plot करने वाला हूं between time and concentration ठीक है time and concentration concentration ठीक है तो concentration और time concentration किसका लेने वाला हूं तो मैं लेने वाला हूं reactant और product दोनों का ठीक है तो आप खुद सोचो x axis पे हम जब आगे बढ़ रहे हैं तो time बढ़ता जा रहा है और y axis में जब मैं उपर जा रहा हूं तो क्या बढ़ रहा है concentration बढ़ रहा है यह origin है यहाँ पर क्या है 0 है क्या 0 है time भी 0 है concentration भी 0 है जब कोई reaction माल लिया कि मेरे पास में reaction है a plus b gives product ठीक है जब कोई reaction जैसे ही मैं start कर रहा हूं मतलब समय अभी 0 है जैसे ही मैं reaction इस्टार्ट कर रहा हूं reactant का concentration reactant का quantity maximum होगा ठीक है यह reactant का concentration maximum होगा तो maximum मतलब यहाँ पर मैंने लगा लिया अब जैसे जैसे समय बीतता जाएगा समय में मैं आगे बढ़ता जाऊंगा जैसे जैसे समय बीतता जाएगा reactant का concentration यहाँ पर मैं क्या लिख लेता हूं यह किसका point हो गया reactant का point हो गया तो जैसे जैसे हम समय बढ़ता जाएगा reactant का quantity क्या होता जाएगा बच्चों कम होता जाएगा तो graph का nature कैसा आएगा कुछ इस तरीके से आएगा दिरे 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 यह कम होता जा रहा है मतलब मैं y axis पे नीचे आ रहा हूं क्योंकि concentration y axis पे नीचे कम हो रहा है और x axis पे मैं आगे बढ़ रहा हूं notice करोगे जब समय 0 है जब समय 0 है तो product का quantity कितना है? 0 है तो 0 मतलब यह product का concentration 0 है और जैसे जैसे समय बीतता जाएगा product का concentration भी दिरे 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 बढ़ता जाएगा मतलब मैं x axis में बढ़ते हुए y axis पे उपर जाऊंगा तो यह line किसके लिए? बच्चो यह line हो गया product के लिए तो I hope आपको यहां तकी सारी बातें समझ में आ रही होगी तो दीख भी रहा है आपको जैसे जैसे समय बढ़ रहा है reactant कम हो रहा है product बढ़ रहा है एक साथ यह process होता रहता है तो बच्चो next एक most important बात समझने की कोसिस करते हैं इसका heading आपके सामने मैंने लिख दिया है क्या heading है relation between rate of disappearance of reactant and rate of formation of product जैसा कि बच्चों मैंने अभी बताया कि किसी reaction का जो rate होता है वो reactant और product दोनों के term में बता सकते है तो दोनों के term में तो बता सकते है लेकिन उनमें क्या कोई relation होता है तो उसको हम समझने वाले हैं तो इन words को बहुत carefully सुने और समझें जिसको मैं अभी आपको बता रहा हूँ एक example लेते हैं बच्चों कि माल लिया कि मेरे पास में एक reaction है A gives 2B अब ध्यान से देखोगे इस reaction से मुझे क्या दिख रहा है क्या दिख रहा है उतने देर में A का 1 mol consume होता है consume हो रहा है continuously consume हो रहा है A reactant है तो ये consume होगा कितना consume होगा 1 mol ये पूरा consume होगया जैसे ये पूरा consume होगा B का 2 mol बन जाएगा ठीक है तो फिर से मैं बोल रहा हूँ ध्यान से मेरे statement को सुनो जितने देर में A का 1 mol consume होता है उतने ही देर में B का 2 mol बन जाएगा मतलब time same है लेकिन A का 1 mol consume हो गया उतने ही देर में B का 2 mol बन गया तो माल दिया कि मैं A के consumption को R A से represent कर दिया ठीक है न? rate है और B के formation को R B से represent किया minus sign reactant को बता रहा है that's it अब इन दोनों में बड़ी value कौन सी होनी चीए यदि मैं numerical value की बात करो तो ये बड़ी होना चीए क्योंकि जितने देर में A का 1 mol consume होआ उतने ही देर में B का 2 mol बन गया है ठीक है? तो क्या A बड़ा है ये छोटा है वो तो ठीक है लेकिन क्या इसमें कोई relation है? तो बिल्कुल relation है आप खुद सोचो minus R1 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ Rb अब ये छोटी value है ये बड़ी value है छोटी value को मैं यदि 2 से multiply कर दूँ क्योंकि 2 का एक factor आ रहा है तो छोटी value को 2 से multiply कर दूँगा तो वो बड़ी value के equal हो जाएगा क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ बच्चों? minus R A upon me 1 is equal to Rb upon me 2 clear हो गया क्या? लिख सकते हैं ना? ठीक है? तो बच्चों आप इसको याद कर लो याद नहीं करना है समझना है याद नहीं करना है समझना है देखो A का जो coefficient है 1 तो उसी के rate को 1 से divide कर दिया B का coefficient जो है वो 2 है उसी के rate से इसको divide कर दिया और यहीं क्या है बच्चों? A और B मतलब reactant और product के rate में relation है यह reactant का consumption या disappearance बोल सकते हैं जो उपर लिखा हुआ है या यह है product का formation और ultimately यही क्या है? यही क्या है बच्चों? Rate of reaction है तो मैंने rate of reaction को किस term में बता दिया? reactant के term में बता दिया rate of reaction को किस term में बता दिया? product के term में बता दिया तो अब बातें समझ में आ रही हैं आपको ठीक है अब देखिएगा minus R A इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ मैंने थोड़ी देर पहले ये तो बताया था कि ये होता है minus r a को मैं लिख लिया change in concentration with respect to time जो इस square bracket होता है बच्चों ये किस चीज को बताता है ये concentration को बताता है और especially कौन सा concentration को molarity को जिसका unit क्या होता है mol per liter ठीक है तो change in concentration with respect to time with minus sign a के लिखा ये किस के equal है बच्चों 1 by 2 ये 1 by 2 को लिख लिया d of concentration of b over dt देखिए simple सा बात हो गया है की नहीं है चलिए एक और example ले लेते हैं प्यारे बच्चों मैंने suppose n2 plus h2 gives ns3 बनाया क्या बना लिया मैंने ammonia बना लिया तो n2 plus 3 h2 gives 2 ns3 ये reaction को मैंने balance कर लिया तो क्या आप बता सकते हैं इस reaction में nitrogen का disappearance hydrogen का disappearance ये दोनों disappear हो रहा है consume हो रहा है और ये बन रहा है तो ये किस rate से consume हो रहा है किस rate से बन रहा है और इनमें क्या relation होना चाहिए तो आप बोलोगे 1 is equal to minus of r h2 divided by किता होगे बच्चो 3 is equal to r of ns3 divided by किता होगे बच्चो 2 और ये क्या है ये ही क्या है इस reaction का rate of reaction है बच्चो तो rate of reaction को मैंने किस के term में बता दिया एक बार nitrogen के term में भी बता दिया एक बार hydrogen के term में भी बता दिया एक बार ammonia के formation के time में भी बता दिया है और क्या लिख सकते हैं बच्चों तो लिखने का तरीका आप देख लें rate of reaction क्या होगा देखिए minus d of concentration of n2 upon dt ठीक है ना is equal to 1 by 3 minus में d of h2 change in concentration with respect to time ये is equal to क्या होगा 1 by 2 d of ns3 upon dt that's it ठीक है ना समझ में आ गया और आप इस प्रकार से बच्चों किसी भी reaction के rate को लिख सकते हैं reactant और product के टर्म में बस आपको क्या करना होगा जो स्चाइकोमेट्रिक कोफिसियेंट होता है उससे डिवाइट करना होगा चलिए प्यारे बच्चों अब एक question कर लेते हैं आप देख सकते हैं मैंने question लिख रखा है ncrt index question है 4.2 और इस question को solve करते हैं in our reaction 2a gives product मतलब आपके पास में एक reaction है प्यारे बच्चों 2a gives product लेख लेते हैं ठीक है the concentration of a यह a क्या है reactant है decreases definitely कम हो रहा है from 0.5 to 0.4 तेको 0.5 से 0.4 हो गया in 10 minutes calculate the rate during this reaction तो आपको क्या करना है प्यारे बच्चों इस reaction का सबसे पहले rate of reaction लिखे तो कैसे लिखेंगे rate of reaction कैसे लिखेंगे बताइए तो rate of reaction कैसे लिखने वाले है minus में 1 by 2 d of a over dt ठीक है ना ऐसे ही तो लिखेंगे a के लिए minus 1 by 2 कर लिया और a क्योंकि reactant है इसलिए minus लगाया और क्या लिखने वाले है d of p over dt और यहाँ पर तो इस geometric efficient क्या है बच्चो 1 है तो anyway अभी आपको यह वाले part से मतलब नहीं है क्यों क्योंकि आपको a का concentration decrease लिखा हुआ है तो देख लेते हैं कितना minus में 1 by 2 अब change यह d का मतलब होता है change in concentration change के लिए हम क्या लेते है final minus initial final किता है प्यारे बच्चो 0.4 और initial किता है 0.5 तो यह हो गया 0.4 minus 0.5 clear हो गया upon कितने देर में change हो रहा है 10 minute में change हो रहा है तो यह मैंने 10 लिख लिया clear हो गया अब देखो minus 1 by 2 0.4 minus 0.5 यह कितना हो गया प्यारे बच्चो 0.1 divided by कितना हो गया 10 यहाँ पर क्या आ जाएगा minus आ जाएगा ठीक है तो यह minus minus कितना हो गया plus हो गया कि नहीं हो गया और यहां हो गया 0.5 और into यह हो गया 10 is to power minus 2 हो जाएगा ना solve करोगे तो तो ultimately यह क्या हो गया पहरे बच्चो 5 into 10 is to power minus 3 unit की बात कर लेते हैं unit क्या होगा इसका unit होता है mole प्रति लीटर और यह 10 minute दिया हुआ है तो बच्चो यहाँ पर unit क्या हो जाएगा mole प्रति लीटर प्रति मीनट होगा clear हो गया बात तो आई होप आपको यहां तक की सारी बातें समझ में आ गई होंगी thank you very much का ल Do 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 Do. मीनट झई मने आपको यहाँ हो छेपको यहां वे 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 तो